तो आइए जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है हम लोग देखते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, आप देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है, कंपाउंड MICROSCOPE। क्या है? Compound microscope, most important topic of optical. ठीक है, ऑप्टिकल का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना। हम लोग पढ़ते हैं ना रे ऑप्टिक्स और उसका वेव ऑप्टिक्स। तो रे ऑप्टिक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सिंपल MICROSCOPE के बाद कंपाउंड। अब कंपाउंड का मीनिंग क्या होता है आप समझिएगा पहले। तो कंपाउंड का मीनिंग मतलब होता है जब क्या हो एक से ज़्यादा लेंस का यूज कर दे तो उसको हम लोग कंपाउंड बोलेंगे। कितना? वन। अगर लेंस से काम नहीं बन पाया, क्योंकि जो वैज्ञानिक जो, जो हमारे जो है physics जो है वैज्ञानिक क्या किए को उन्होंने क्या देखा कि एक से एक्यूरेसी नहीं आई पाई, मतलब एक जो है माइक्रो, एक जो है हमारा, अ, क्या बोलते हैं सिंपल MICROSCOPE से देखने के बाद थोड़ा सा दिक्कत हुआ, आ, क्लियरेंस थोड़ा अच्छे से नहीं हो पाया और उसको ज़्यादा देर तक यूज नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने क्या किया कंपाउंड MICROSCOPE का जो है डिस्कवर किया। और कंपाउंड MICROSCOPE से क्या होता है, अच्छा जो सिंपल MICROSCOPE होता है उसमें जो magnification होती है वो 9 से लेस रह जाती है। ठीक है, कितनी? 9 गुना से कम रह जाती है। मतलब है अगर कोई 1 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट है तो उसको हम क्या कर सकते हैं, 9 गुना, मतलब हो जाएगा 9 सेंटीमीटर बड़ा करके देख सकते हैं, बस इससे ज़्यादा नहीं। तो इसलिए जो है उनको और ज़रूरत पड़ी कि बहुत छोटी चीज़ है तब भी हमको क्लियर करना है, तो इसलिए क्या किया कि कंपाउंड MICROSCOPE का था। तो कंपाउंड MICROSCOPE का देखिए कैसे कंस्ट्रक्शन है। देखिए यहाँ पे एक छोटा लेंस होता है, लेंस तो कॉन्वेक्स ही है, कौन सा है, कॉन्वेक्स है, पर स्मॉल फोकल लेंथ का है, ठीक है, और स्मॉल अपर्चर का है। और दूसरा जो होता है हमारा, इसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस, जहाँ ये क्या करता है ऑब्जेक्ट के पास रहता है, इसी से पहले ऑब्जेक्ट को देखा जाता है। और दूसरा होता है हमारा कितना, लार्ज फोकल लेंथ और लार्ज अपर्चर का होता है, जिसको बोलते हैं आई पीस, ठीक है, आई लेंस। अब क्या होता है, जब क्या करेंगे ऑब्जेक्ट, जब क्या करेंगे ऑब्जेक्ट को क्या करेंगे हम नियर किसके रखेंगे, ऑब्जेक्टिव लेंस के पास रखेंगे। तो जिसकी हाइट क्या है, एच है, ए बी की हाइट का ये है, उसका इमेज यहाँ से you distance होगा, उसका इमेज कहाँ फॉर्म करता है, तो उसका इमेज फॉर्म करेगा ए डैश बी डैश पे, जो सेकंड आईपीस लेंस के लिए क्या करेगा, फोकल लेंथ, मतलब फर्स्ट वाला कहाँ पे इमेज फॉर्म करेगा जो क्लियर होगा, तो सेकंड वाले के फोकस पे, क्योंकि सेकंड वाला ये सेम मैग्नीफाइंग ग्लास की तरीके से काम करेगा। ये सिंपल क्या है, मैग्नीफायर ही है, मेन काम इसका है। ये क्या होता है, स्मॉल वाले का काम होता है, इसके पास क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट रखते हैं और ये इमेज कहाँ फॉर्म करना है इसको, तो सेकंड वाले के फोकस पे, यही आपको याद रखना, ठीक है। कहाँ पे फॉर्म करना, सेकंड वाले के फोकस पे। तो देखिएगा यहाँ पे you distance है और ये क्या है, सेकंड फर्स्ट वाले का सेकंड फोकल लेंथ है, एक फोकल लेंथ इधर होगा एक इधर होगा, और इसका सेकंड वाले लेंस का मतलब आईपीस का ये फर्स्ट फोकल लेंथ है, और first second focal length of first and first first focal length of eyepiece का जो बीच का डिस्टेंस उसको हम लोग जानते हैं यल होता है, ठीक है। क्या होता है, यल होता है। और फाइनली जब ये क्या करेगा, यहाँ पे इमेज जब फॉर्म किया और इसको चाहे फिर ऐसे ले जाएं या तो इसी को आगे प्रोड्यूस करके हम ले जाएंगे, तो क्या करेगा ये, ये मैग्नीफाइंग की तरीके से वर्क करेगा और इसको मैग्नीफाइंग कर देगा, कहाँ पे, इनफाइनाइट पे ले जाएगा। और ये इनफाइनाइट पे मतलब ये इनफाइनाइट नहीं, ये क्या करेगा उसके बाद इसका काम क्या होता है, लीस्ट डिस्टिंक्ट ऑफ डिस्ट, ये इनफाइनाइट पे नहीं ले जाएगा, ठीक है। ये कहाँ ले जाएगा, तो नियर पॉइंट पे ले जाएगा, लीस्ट डिस्टिंक्ट और डिस्टिंक्ट विजन पे ये क्या करेगा, 25 सेंटीमीटर पे कह सकते हैं, 25 सेंटीमीटर पे क्या करेगा या उससे थोड़े से ज़्यादा पे इसके इमेज को फाइनली मैग्नीफाइज कर देगा, और जिससे हम लोग क्या करेंगे, छोटे ऑब्जेक्ट की चीज़ का या छोटे टीनी पार्टिकल्स का हम लोग क्या कर सकते हैं, इमेज क्या कर सकते हैं, सीन कर सकते, देख सकते। तो ये है कंपाउंड MICROSCOPE का यूज। पहले आप समझिएगा ये क्या होता है, small focal length small aperture का होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है यहाँ पे, तो स्मॉल फोकल लेंथ मतलब ऑब्जेक्टिव लेंस के नियर होता है। उसके बाद इसका जो इमेज बनता है वो कहाँ पे बनेगा, तो सेकंड जो होगा जो आईपीस लेंस हो उसके फोकस पे बनेगा। और ये फो-, ये जो है ऑब्जेक्ट क्या होगा, ये इमेज जो है इसके लिए आईपीस के लिए कैसा व-, कैसा वर्क करेगा, ऑब्जेक्ट जैसा। और ये कहाँ पे बना है, फोकस पे बना है, इसलिए क्या है कि लगभग फोकस पे समझिएगा तो ये इनफाइनाइट। अब यहाँ पे जब पड़ेगा तो इसको इनफाइनाइट मतलब क्या है कि एक तरह से फोकस मानिए या फोकस ना मान के आप क्या करिए, दोनों के बीच में मान लीजिए। डिस्टेंस भले दिया है, इसका मतलब ये कहाँ बनता है, तो फोकस और पोल के बीच में बनता है, जिसकी वजह से क्या होता है, नियर पॉइंट पे बनता है, मैग्नीफाइज करके इसको बड़ा बनाता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले अब इसमें देख लेते हैं फिगर समझ में Magnification क्या होता है। देखिएगा Magnification जो होगा हमारा, सिंपल Magnification जो होता है वो कितना होता है, तो यहाँ कितना होगा देखिए, अगर हम देखेंगे तो हमारा होता है एच यहाँ से अगर वैल्यू लेंगे Magnification लीनियर का तो कितना हो जाएगा, वी अपान यू होगा। तो वी की देखिए वैल्यू कितना होगा, एल होगा, क्योंकि इसका Magnification यहीं तक हुआ पहले लेंस का ना, और उसके बाद कितना हो जाएगा तो यू हो जाएगा, ठीक है। कितना होगा, एल अपान यू हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा तो एल अपान यू हो जाएगा, आया समझ में, तो कितना होगा एल अपान यू हो जाएगा। देखिएगा आप लोग कितना होगा एल अपान यू, आया समझ में। उसके बाद क्या करते हैं, एल अपान यू हो जाएगा। देखिएगा तो या तो क्या लिखेंगे एच एस डैश अपान कितना होगा, या तो हम क्या लिख सकते हैं एच एस डैश अपान क्या लिख सकते हैं, आप बता सकते हैं, एच एस डैश अपान कितना होगा, उसकी वैल्यू कितनी होगी, एच एच डैश की वैल्यू कितनी होती है। देखिए एल अपान यू का मतलब हो जाएगा, यहाँ से अगर वैल्यू लेंगे देखिएगा एच एस, यहाँ पे अगर और एक चीज़ लिख दें तो हम यहाँ लिखें H S dash upon H भी लिख सकते हैं, और या तो एम ओ क्या है Magnification, ये लीनियर Magnification होता है, जो ऑब्जेक्टिव होगा वो लीनियर Magnification बनाएगा। तो देखिए कितना होगा एच एस डैश अपान, और ये क्या होगा, इसका इमेज कहाँ बना तो इसके फोकस बना, तो ये हमारा होगा एल, और ऑब्जेक्ट यहाँ पे कहाँ रखे थे, यहाँ ऑब्जेक्ट कहाँ है, यहाँ पर भी फोकस पे ही ऑब्जेक्ट प्लेस किया गया, तो यहाँ पे एफ होगा। तो इसका मतलब हो जाएगा कितना एल, इसको फर्स्ट इक्वेशन मान लेंगे, कितना हो जाएगा। सबसे पहले आप समझिएगा क्या है क्वेश्चन। तो सबसे पहले क्या है, ऑब्जेक्ट को कहाँ प्लेस करना है, तो ऑब्जेक्ट को हम लोग को प्लेस करना है कहाँ पे, तो लगभग फर्स्ट के फोकस पे प्लेस करना है, ठीक है। तो फर्स्ट पे फोकस प्लेस करेंगे तो H S dash one H equal कितना होगा, तो यहाँ पे होगा इमेज जो बनाएगा एल डिस्टेंस पे बनाएगा, और यू की वैल्यू कितनी होगी, यू की वैल्यू एफ होगा, एफ ओ मतलब होगा इसका फोकल लेंथ, ठीक है, ये हो गया। अब क्या करना है, देखिए जब हम लोग क्या करेंगे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट लेंगे, एंगुलर Magnification लेंगे तो क्या होगा, तो एंगुलर Magnification में देखिए एम ओ होता है, ठीक है, एम, अब एम ई की बात करेंगे, एम ई की बात करेंगे तो देखिए अगर हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ बनेगा, लीस्ट डिस्टिंक्ट ऑफ डिस्टिंक्ट विजन बनेगा तो ये फार्मूला होगा, ठीक है। और अगर यही ऑब्जेक्ट कहाँ बन जाएगा, इनफाइनाइट पे बनेगा, तो वन प्लस डी अपान कितना होगा, एफ ही हो जाएगा, ठीक है। कितना होगा, यहाँ पे वन नहीं रहेगा, कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा कितना, तो डी अपान एफ ही हो जाएगा। तो अगर हम बात करते हैं कहाँ पे, लीनियर Magnification में, तो एम ओ की वैल्यू है एल अपान एफ ओ, और उसके बाद जो है अगर एंगुलर Magnification होगा तो इसकी वैल्यू जो किसका Magnification ऑफ आई लेंस होगा वो कितना होगा, अगर कहाँ पे बन रहा है ऑब्जेक्ट लीस्ट डिस्टेंस और डिस्टेंस विजन बनेगा तो one plus D upon F ही होगा, ये लीस्ट डिस्टेंस और डिस्टेंस विजन की वैल्यू होगी। और अगर इसकी बात करें कि इनफाइनाइट पे बनेगा, क्योंकि हमें इनफाइनाइट पे इसलिए बनाना ज़रूरी है क्योंकि हम क्या करेंगे विदाउट स्ट्रेन, आइस में कोई स्ट्रेन ना हो और इजीली हम उसको सीन करें, तो ऑब्जेक्ट को कहाँ बनाना होगा इनफाइनाइट पर। उसके लिए डी अपान कितना हो जाएगा एफ ही हो जाएगा, कितना हो जाएगा डी अपान एफ ही हो जाएगा, है ना, आए समझ में, डी अपान एफ ही हो जाएगा। और उसके बाद क्या करेंगे अब, अब अगर उसकी वैल्यू आप क्या करिए एक साथ ले लीजिए, तो हमारा देखिए कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करना है आपको, सीधे सीधे लिखना है Magnification ऑफ कंपाउंड MICROSCOPE। जब Magnification ऑफ कंपाउंड MICROSCOPE आप लिखते हैं तो आपको क्या लिखना होगा, M O into M E, यही ना होगा। एम इक्वल टू कितना होगा, M O into M E होगा। एम ओ की वैल्यू कितना है तो एल अपान कितना हो जाएगा F O into M E की वैल्यू कितनी होगी, डी अपान कितना हो जाएगा एफ ही हो जाएगा। देखिए कितना होगा, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा कितना, L upon F O into D upon F E कितना हो जाएगा। तो आप ध्यान से देखिएगा जो Magnification का हमारा फॉर्मूला बनेगा वो कितना होगा, यही होगा। देखिएगा कितना, L upon F O into D upon F E, ये हमारा Magnification हो गया। इसमें देखिए कितना सिंपल, कोई दिक्कत नहीं। कंपाउंड MICROSCOPE में सबसे पहले क्या करना है आपको बस याद रखना है, ये फिगर अगर आप सही सही बना लीजिएगा तो आपको सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं, बस आपको थोड़ा सा राइट करना होगा। क्या करना, सबसे स्मॉलर होगा, ये ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस किया है तो इस लेंस के फोकस पे, फिर इसका इमेज कहाँ बनेगा। अगर देखा जाए अगर ये फोकस है तो ये क्या करेगा हमारा एक तरह से इनफाइनाइट पे बनेगा। तो इनफाइनाइट का मतलब है इसका फोकस, जहाँ इसका फोकस होगा या नियर फोकस के पास इमेज बनाएगा, और इसके लिए क्या करेगा ऑब्जेक्ट कवर करेगा। उसके बाद क्या करेगा, अगर ये क्या है दोनों के बीच में है तब तो ये क्या होगा लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टेंस विजन पे ये Magnification बनाएगा। अगर मान लीजिए फोकस पे इसके मान लिया जाए तो इमेज कहाँ बनाएगा, तो इनफाइनाइट पे बनाएगा, तो उसका ये वैल्यू आ जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, टोटल Magnification निकालना है, M O into M E लेना है, और एम ओ की वैल्यू Magnification ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस ये है, Magnification ऑफ कौन सा होगा तो आई पीस लेंस ये है, दोनों वैल्यू रख के मल्टीप्लाई कर दे आंसर। चलिए अब इसको इरेज करते हैं, देखते हैं हम लोग वैल्यू की आपका कितना मैग्नीफाई ये करके दे सकता है। तो मैग्नीफाई कितना करेगा इसी फार्मूले में वैल्यू रखते हैं। देखिए कैसे, अगर हम ये मान लें, क्या मान लें, कि अगर एफ ओ की वैल्यू वन सेंटीमीटर हो, ठीक है, इसका मतलब है जो एफ ओ हो कितना, एक सेंटीमीटर का हमारा क्या हो, लेंस का जो फोकल लेंथ हो एफ ओ का एक सेंटीमीटर का हो, और एफ ई कितना सेंटीमीटर का, टू सेंटीमीटर का हो, कितना सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर का, और एल जो इमेज बनाया, ठीक है, मतलब या तो कह दिया ट्यूब की जो साइज है, ट्यूब एल का मतलब ट्यूब की साइज भी होती है, ट्यूब कितना होगा बीस सेंटीमीटर अगर ट्यूब हो, और डी की वैल्यू हम लोग जानते हैं लिस्ट डिस्टेंस, अब डिस्टेंस में पच्चीस सेंटीमीटर पे अगर हमारा ऑब्जेक्ट बनता ही बनता है तो एम की वैल्यू कितना आएगा रखिएगा, तो ट्वेंटी अपान कितना होगा वन, और यहाँ डीप होगा ट्वेंटी फाइव अपान कितना टू, टू से टू काट दीजिए टेन आ गया, तो यम की वैल्यू कितना टू फिफ्टी। इसका मतलब ये हुआ कि जो Magnification हो ढाई सौ गुना होगा। इसका मतलब एक सेंटीमीटर के ऑब्जेक्ट को यो ढाई सौ सेंटीमीटर बना देगा, लगभग जो है ये आपका हो जाएगा दो दशमलव पाँच मीटर, मतलब ढाई मीटर लंबा दिखेगा, ठीक है। एक सेंटीमीटर के ऑब्जेक्ट को ये क्या करेगा तो ढाई मीटर के बराबर दिखाएगा, यह इसका Magnification. इसीलिए कंपाउंड MICROSCOPE का यूज किया जाता है। और सिंपल MICROSCOPE में ये है, अगर वन सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट है तो ये नाइन सेंटीमीटर तक मैक्सिमम दिखा सकता है, बस इससे ज़्यादा नहीं। और कंपाउंड का ये यूज होता है कि एक सेंटीमीटर अगर ऑब्जेक्ट है तो उसकी साइज को कितना बड़ा कर दिखाएगा, ढाई सौ गुना two fifty time larger than original value, okay. तो ये होता है यूज करना होता है। तो एक हमारा बच जाता है अब कौन सा, तो हम लोग का एक और बचा है जिसको बोलते हैं टेलीस्कोप। टेलीस्कोप में जो है रिफ्लेक्टिंग टाइप टेलीस्कोप है, उसको देखना, उसमें प्रूफ ये भी नहीं लेना, उसमें तो डायरेक्टली लिखा है, सिर्फ हमें कंस्ट्रक्शन फिगर का जानना। अगर आप जानेंगे, अगर जानना चाहते तो क्या होगा, उसमें इसका अपोजिट होता है, उसमें इसका अपोजिट होता है, मतलब उसमें ऑब्जेक्टिव लेंस जो होता है लार्जर फोकल लेंथ और लार्ज अपर्चर का होता है, और जो आईपीस होता है वो क्या होता है, शॉर्टर फोकल लेंथ और शॉर्टर जो है आईपीस का होता है। बस इतना उसमें याद रखना है कि ऑब्जेक्टिव जो है अगर टेलीस्कोप में देखा जाए तो ऑब्जेक्टिव क्या होता है, लार्जर फोकल लेंथ और लार्जर अपर्चर का होता है, और आईपीस जो होता है स्मॉलर फोकल स्मॉलर आईपीस का हो, स्मॉलर जो है फोकल लेंथ और स्मॉलर क्या होता है अपर्चर का होता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक में मैं उसको भी आपको कराने की कोशिश करता हूँ, ठीक है गाइस। तो चलिए तब तक जो है आप लोग पढ़ते रहिए ध्यान से और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, इसलिए क्योंकि आपको जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा आपके पास पहुँच जाएगा। चलिए thank you.